Hello students, आज हम start करेंगे अपने unit number 4 जिसका नाम है chemical bonding and molecular structure ठीक है student, तो देखिए chemical bond क्या होता है, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे अपनी unit का नाम ही ये है chemical bonding, तो ये bond क्या है, सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए इसके बाद हम further unit को start करेंगे अब देखिए student, आप सबको पता होगा कि atoms क्या होते हैं What is atom? देखिए, atom क्या है? Atom is the smallest particle of element कि किसी भी element का, जो सबसे smallest particle है, उसको हम क्या बोलते हैं? Atom बोलते हैं, ओके, जो होता है, atom की independent existence exist कर भी सकती है और नहीं भी जो atom होता है, ये independently exist independently exist कर भी सकता है और नहीं भी, independent existence maybe or not ठीक है, जैसे हम example लेके चले, hydrogen होता है भी कभी भी ये nature में hydrogen के form में नहीं मिलेगा अपने को कैसे मिलेगा? H2 की form में एक hydrogen, दूसरे hydrogen के साथ combine होकर ही हमें मिलता है ठीक है, oxygen है, जैसे oxygen किस form में मिलेगा? O2 की form में मिलेगा ठीक है, fluorine है, hydrogen होता है अपने पास वो भी किस form में मिलते हैं, diatomic form में मिलते हैं ठीक है, तो ये जो atom होते हैं, ये कभी भी independently exist नहीं करते हैं सिर्फ जो noble gases होती है न, जैसे helium, neon, argon, krypton, ginone ये सिर्फ क्या कर सकती है? independently exist कर सकती है क्योंकि ये क्या होती है, stable species होती है, कैसी होती है, ये stable होती है तो इस वज़े से इनकी independently existence exist होती है लेकिन कई ऐसे atom होते हैं, जो independently exist नहीं करते वो सिर्फ कैसे exist होंगे bonding state में clear हो इतनी बात तो जब atom क्या करते हैं, दो ये दो से ज़्यादा atom जब combine होते हैं, तो किसका formation करते हैं, वो molecule का formation करते हैं भी क्या बना देते हैं, molecule बना देते हैं तो molecule क्या होता है अपने पास, molecule combination होता है two or more than two atom का two or more than two atoms जब क्या करते हैं, combine करते हैं तो वो किसका formation करते हैं, molecule का formation करते हैं और ये दो या दो से ज़्यादा atom किस तरह से combine करते हैं ये chemical bond के through combine करते हैं जैसे हम H2 का example लेकर चले तो एक hydrogen, दूसरे hydrogen से कैसे attach होगा, एक bond के through attach होगा, इनके बीच में क्या exist करता है, bond, जैसे oxygen atom है बे, O2 है अपने पास, oxygen और दूसरे oxygen के बीच में क्या होता है, bond होता है, ब इस तरह से एक दूसरे से combine होते हैं, bond के through combine होते हैं, ओके ठीक है, अब देखे, ये bond क्या होता है, what is chemical bond, हम bond को कैसे define करेंगे, ठीक है, तो bond क्या है, bond एक टाइप का force of attraction है, it is a kind of force of attraction, bond क्या होता है, एक तरह का force of attraction होता है, which holds, which holds the atom, which holds the atoms together, जो atoms को क्या करके रखता है, एक दूसरे से combine करके रखता है, ये इस तरह का एक force of attraction होता है, जैसे इधर देखिए, एक hydrogen, दूसरे hydrogen से कैसे connect है, एक bond के through, और ये bond क्या है, एक hydrogen का दूसरे hydrogen से force of attraction है, clear हुई इतनी बात, तो देखो students, chemical bond क्या होते हैं, chemical bond, एक तरह के force of attraction होते हैं, जो atoms को क्या करके रखते हैं, combine करके रखते हैं, एक दूसरे से, उनको हम क्या बोलेंगे, bond बोलते हैं, clear हुई इतनी बात, अब हमारे मन में questions आते हैं, कि ये जो bond बनते हैं, atoms जो होते हैं, उनक combine होते हैं, ठीक है, first question हमारे दिमाग में ये आएगा, कि why do atoms combine, कि जो atoms होते हैं, वो combine क्यों हो रहे हैं, why do atoms combine, कि atom combine क्यों होते हैं, और second बात हमारे मन में ये आएगी, कि atom combine होते हैं, तो ऐसे कौन-कौन से mode है, जिनके through atoms क्या कर सकते हैं, combine कर सकते हैं, ठीक है, कि mode of bond क्या कि किस तरह से अटम कंबाइंड करते हैं तो देखिए स्टूडेंट्स जो एटम होते हैं उनके टेडेंसी क्या हुती है आटम क्या चाहते हैं stability gain करना क्या चाहते हैं वो stability को attain करना वो stability attain करने के लिए किसका formation करते हैं bond का formation करते हैं clear हुई इतनी बात हर एक element क्या चाहेगा stability को attain करना चाहेगा stability को attain करने के लिए atom क्या करते हैं bond का formation करते हैं ठीक है और stability कब हो सकती है जब अपने पास energy क्या होगी? सीस्टम की low होगी जब सीस्टम की energy low होगी तभी system क्या होगा? highly stable होगा बात समझ रहे हो system कैसा होना चाहिए low energy चाहिए तभी उसके stability कैसी होगी? high होगी बात समझ रहे हो अब आप सारे आप सब की energy अगर low है तब ही आप क्या होगे, stable, अगर आपकी energy भी high हो जाएगी, तो आप क्या करोगे, गुस्सा करोगे, इदर उदर बागोगे, बात समझ रहे हो, इसे जैसे atom भी क्या चाते हैं, stability attain करना चाते हैं, और वो stability कैसे attain कर सकते हैं, अगर उनकी energy क्या होगी, low होगी, अब वो देखो, ये state को कैसी attain कर सकते हैं, तो देखिए student, अपने पास ऐसे कौन-कौन से atom है, जो stable होते हैं, inert gas atom जो है अपने पास, inert gases होती है, या फिर जिनको हम noble gas बोलते हैं भी, ये noble gas और inert gases क्या है, stable element है, ये stable atoms है, ठीक है, जैसे helium है, neon है, argon है, krypton है, और genome, ये सारे के सारी element कैसे है, stable ह तो other atom भी क्या चाते हैं, इनकी तरह stability को attain करना चाते हैं, अब इनकी तरह stability को कैसे attain कर सकते हैं, other atom अपने outer shell के अंदर क्या करके, अपने outer shell के अंदर 8 electron को complete करके, बात समझे रहो, अगर सारे atom अपने outer shell में 8 electron को complete कर लेते हैं, मतलब अगर वो अपना octate complete कर लेते हैं, तो वो क्या हो जाएंगे stability को attain कर लेंगे बात समझे रहो हर एक item चाहता है कि वो noble gases जैसी electronic को configuration attain कर ले और noble gas जैसी configuration को attain करने के लिए उन्हें क्या करना पड़ेगा अपनी outer shell के अंदर eight electron को complete करना पड़ेगा that means octate को complete करना पड़ेगा बात समझे रहो जब atom का octate complete हो जाएगा तो उसकी energy लो हो जाएगी और energy लो होने की वज़े से stability क्या हो जाएगी increase हो जाएगी यही region है जिसकी वज़े से atoms क्या नहीं करते independently exist नहीं करते वो किस तरह से रहते हैं combined form में रहते हैं एक atom दूसरे atom के साथ bond बनाके रहता है किस क्या है उनका region stability को attain करना और stability को कैसे attain कर सकते हैं वो octate को complete करके बात clear हुई इतनी तो इधर से अपने पास क्या आता है octate rule आता है भी तो देखिए octate rule क्या बोलता है what is octate rule तो देखिए students octate rule क्या होता है octate rule it is the tendency of it is the tendency of atoms it is a tendency of atoms to complete to complete eight electron in their outermost shell to attain maximum stability and minimum energy clear हुई इतनी बात तो देखिए student octate rule क्या होता है octate rule वो होता है जिसके according हर एक atom की tendency होती है अपने outermost shell में eight electron को complete करने की eight electron को complete क्यों करना जाते है वो maximum stability को attain करने के लिए और minimum energy attain करने के लिए clear हुई इतनी बात तो हर एक atom अपने outer shell में क्या करना चाता है eight electron complete करना चाता है थाकि वो क्या कर सके stability को attain कर सके ठीक है जैसे हम example लेके चले sodium sodium का atomic number कितना होता है 11 electron distribution कैसे होगा फर्स शेल में two electron second में eight electron और third shell में क्या होगा अपने पास एक electron अब sodium की क्या tendency है sodium अपनी outer most shell में क्या complete करना चाता है eight electron complete करना चाता है तो eight electron complete करने के लिए यह क्या कर सकता है या तो seven electron को gain कर सकता है तभी यहाँ पर क्या होगे eight electron होगे या फिर यह क्या कर सकता है एक electron को loss कर सकता है तो यह क्या करेगा देखो साथ electron को gain करना तो difficult काम होगा यह एक electron को असानी से क्या कर सकता है loss कर सकता है और एक electron को loss करने के बाद यह क्या बन जाएगा Na positive जिसके electron कितने होंगे 2, 8 तो यहां देखिए outer motion shell में कितने electron है 8 electron है तो इधर से इसको क्या मिल गई stability मिल गई बात समझ रहे हो हर एक atom की यही tendency होती है कि वो अपनी outer motion shell में क्या करना चाता है 8 electron को complete करना चाता है 8 electron क्यों complete करना चाता है minimum energy attain करने के लिए और maximum stability को attain करने के लिए clear हुई इतनी बात अब देखिए इसके बाद आता है अपने पास Lewis symbols देखिए students Lewis symbols क्या होते हैं हम इनको dot representation भी बोलते हैं क्या बोलते हैं इनको dot representation भी बोलते हैं क्या दिया था एक method दिया था उसने क्या बताया था कि हम balance electron को कैसे show कर सकते हैं भी क्या इसे balance electron को हर एक हर एक Memory के वैलान्स electron को रीपरज़न्ट करने के लिए एक सिंबल दिया था उसी को हम क्या बूलते हैं लूइस symbol बहते हैं बात समझ हूं देखिए कैसे हम रिपरजेंट कर सकते हैं लिथियम है अपने पास जैसे लिथियम के outer में कितने electron होते हैं एक electron होते हैं भी तो यहाँ हम क्या कर देंगे एक dot लगा देंगे यह एक dot क्या शो करता है कि लिथियम के balance electron कितने हैं इक बाद समझरे हूं अब नेक्स्ट के आपने पास baryllium Baryllium के बाद कोन है? Boron, Feric Carbon, Nitrogen, Oxygen, Flurine तो यहां हम क्या कर सकते हैं? Dot का यूज करके इनके Wallace Electron को represent कर सकते हैं जैसे Baryllium होते हैं Baryllium का Outer में कितने Electron होते हैं? दो तो हम यहां 2 Dot से क्या कर देंगे? इसके Outer Electron को represent कर देंगे बोरोन के आउटर में कितने इलेक्रोन होते हैं तीन तो हम यहां तीन डोट लगाके क्या कर देंगे रिपरजेंट कर देंगे वैलेंस इलेक्रोन को इसी तरह से कारबन होते हैं विकारव में कितने वैलेंस इलेक्टन होते हैं च्यार वैलेंस इलेक्टन होते हैं तो हम च्यार डोट लगाके क्या कर सकते हैं वैलेंस इलेक्टन को रिपरजेंट कर सकते हैं नाइट्रोजन में वैलेंस इलेक्टन होते हैं फाइफ वरन टू त्री फोर फाइफ आप वैला सेलेक्रं को र्रीपर्जरंट कर सकते हुँ तो यह किस इसका क्या करते हैं वैलेंस यहां काम अती है वहीं से calculate कर सकते हैं, तो significance of Lewis symbol, कि Lewis symbol का क्या significance होता है, तो Lewis symbol से हम क्या calculate कर सकते हैं, valency को calculate कर सकते हैं, किसको calculate कर सकते हैं, valency को, valency क्या होती है, कि किसी भी atom को, कितने number of electron loss करने है, कितने number of electron gain करने है, क्या करने के लिए, अपना octate complete करने के लिए, वो क्या क्या कैलाती है तो हम सींबल से क्या कैलकुलेट कर सकते हैं कैसे करेंगे अगर अपने पास वैलेंस इलेक्ट्रों कि फोल है तो अपने आपने पास वैलंस से भी क्या रहेगी जितने नंबर ओफ वैलंस एलेक्ट्रों है बतलता वैलंसी एकीड़ रहेगी इनके एक मल रहेगी वाद समझे वे जिसके लीथियम के वैलेक्ट्रों कितने है एक तो lithium की valence इलेक्ट्रोन कितने है दो तो lithium की valence इलेक्ट्रोन कितने है दो इस तैसे आप calculate कर सकते हो अगर अपने पास valence इलेक्ट्रोन क्या है greater than 4 है 4 से अगर ज्यादा है अपने पास valence इलेक्ट्रोन तो valence को हम कैसे calculate कर सकते हैं valence किसके equal आएगी 8 में से आप number of valence electron को minus कर दीजिए तो यहां से आपके पास क्या निकल आएगी वैलेंसी निकल आएगी जैसे अपने पास nitrogen है nitrogen में number of valence electron क्या है greater than 4 है number of valence electron कितने है 5 तो आप क्या कर दो 8 में से 5 को minus कर दो कितना हैगा 3 तो nitrogen के valence कितनी आगई थ्री आ गई बात क्लियर हुई तो हम लुईस सिंबल से लुईस सिंबल से क्या निकाल सकते हैं लुईस सिंबल से हम वैलनसी को कैलकुलेट कर सकते हैं लुईस सिंबल कुछ नहीं है जस्ट वैलनस इलेक्ट्रोन को रिपरजेंट करने का एक तरीका है हम डोट लगा करके वैल वो रफ्लेक्टोन गेन करने हैं अपना उक्टेट कंप्लीट करने के लिए क्लियर हुई इतनी बात अब देखिए नेक्स्ट अपने पास क्या आता है देखो हमने एक कोशन तो यह देखा था कि वाइडू क्यों क्यों करते हैं इसका अंस्वर इसका हमें मिल चुका है अपना उक्टेट कंप्लीट करने लिए बात अीम्हंत चुरू अब नेक्सट कोशन आता है कि वट लान ओफ बन स्वमार करते हैं when तो मुल बन से तो sometimes इसका यूज करके एटम क्या करता है बॉन्ड बनाता है तो देखिए स्टूडेंट्स अब जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा अपना वो है टाइप ओफ बॉन्डिंग टाइप ओफ बॉन्डिंग की जो एटम होते हैं वो कितनी तरह के बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं समझ तो देखिए नेक्स्ट टॉपिक अपना टाइप ओफ बॉन्डिंग तो देखिए तो हमने अभी तक देखा कि जो एटम है एटम क्यों कंबाइन करते हैं फैसे कौन कौन से मोड है जिनके थूआ या कर सकते कंबाइन कर सकते हैं तो पर्सने HA. ऐंसे. होटे कंइ आपने पास क्या होता हैある? क्या हुआ हिएव इसा होता है cleans body, kia करते हैं completely यहां है, यह हुआ है, क्या हिएव इतनी बात ett Till वन काई उता है, कोल्बलेंट वॉसर्ट का और टक और क्या जो बन ऑगए वा अपने पास that is coordinate bond कौन सा बंड होगा coordinate बंड होगा इसको हम डेक्टिव बॉलते हैं क्या बोलते हैं इसको डेक्टिव बॉर्ण इतनी बात क्लियर हुई हमें क्या करने तीन टैप के बॉंड को डिसकुस करना है वन बाइवन अच्छे से डिटेल में डिसकुस करेंगे देखिये टाइ देखते हैं अब देखिए क्या होती है क्या होगा अपने पास कोई भी डो एक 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 किया अपने पास एक टाने इसके यह फुर घंग बनते हैं इसके अंदर क्या होता है एक टेंड डूर करेगा एक एक नेंचे narrow बात समझेरो आइनिक bond के अंदर क्या होता है complete transfer of electron होता है यहां क्या होता है complete transfer of electron होता है यहां एक atom जिसकी electronegativity कम है वो क्या करेगा एक electron को transfer कर देगा दूसरे atom को तो इस तरह से जो bond बनता है by complete transfer of electron जो bond form होता है उसको हम क्या बोलते हैं आइनिक bond बोलते हैं अब next देखिए covalent bond क्या होता है covalent bond में complete transfer नहीं होता यहां क्या होता है देखो एक a atom है एक electron ये लेके आएगा इसके electron का यूज ये वाड़ आइटम भी करेगा और इसके electron का यूज ये करेगा बात समझे तो इस तरह से mutual sharing से जो bond होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं covalent bond बोलते हैं clear हुई इतनी बात तो देखे students covalent bond क्या होता है covalent bond is formed by mutual sharing of electron यह कैसे होता है mutual sharing of electron से कि जब electron क्या करते हैं अपने electron को mutually share करते हैं तो उस तरह से जो bond होता है उसको हम क्या बोलेंगे covalent bond बोलते है clear हुई तनी बात अब next आता है coordinate bond coordinate bond में क्या होता है दोनों के दोनों एक bond को form करने के लिए एक bond जो बनाते हैं तो उस bond के लिए कितने electron चाहिए हमें दो electron के need होती है बात समझे जो तो देखो bond को form करने के लिए दोनों के दोनों electron क्या करेगा सिर्फ एक ही atom देगा भी दोनों atom कोन combine करेगा एक है कोन share करेगा एक ही atom और दूसरा कोई भी electron बात समझ रहो सिर्फ यहां पर क्या कर रहा है एटम दो इलेक्ट्रों को क्या कर रहा है दोनों के बीच में शेयर कर रहा है भी बात समझ रहो बी का यहां कोई contribution नहींyan भी का इधर कोई ब田 Iya यह सिर्फ क्या कर रहा हैं इन award skills को एकसेप्ट कर रहे यह क्या है डोनर जो दे रहा है है वो टोनर और अपते हैं सर दो ट्रोंड गेलिज़टर इस तहिंे-शन्य जब दोटता है उसको क्या बहते हैं कॉडिने एक-एक एलेक्ट्रोन को लेकर आएंगे और वो बॉलैंट को ट्लाएगा अपने पास से लाइगा शेयर करेगा थारी हिलिए सुवल गते हैंное चारए देख़िए को अमें पूर्ण कॉर्डीनेट वोन में क्या ऊसी होता है अपने पास कि अपने पास दूसरा दोनो के दोनों इलेक्ट्रोन एक ही एक्सेप्ट रह cणर स्थ और ये एक एक्सेप्ट करेगा यह एक एक ऐकट्म क्या करेगा रर्म को ड़नेट करेगा ऐसे इतनी पात तो आब हम वन बाइं करके इन को डिटेल्म है छिते हैं अब जो अपना नटॉपिक है वो क्या है आया निक बॉट तो देखिए फिर्स्ट इम में क्या होगा आपने पास ë मेरे इसरा ए क्के किया है एक कीडंप करने की उस क्या एकॉटों करने कुलींग बना देगा नीगरिटीव का formation करतेगा बात समझ दो अब इधर से देखो A positive और B negative यह A positive क्या करेगा इस B negative के साथ combine करेगा अब यह देखो दोनों positively charged species है positive क्या करेगा negative को attract करेगा negative positive को इस तरह से इनके बीच में क्या हो जाएगा एक bond का formation हो जाएगा A B इस तरह से देखो A के उपर positive charge B के उपर negative charge और इस त bond बोलते हैं देखो नाम से पता चल रहा होगा ionic bond मतलब आयन के बीच का bond यह एक positive आयन है एक negative आयन है जब positive आयन negative आयन को attract करेगा तो इनके बीचे कौन से bond का formation होगा आयनिक bond का formation होगा और आयनिक bond कैसे बनता है by complete transfer of electron कि एक atom क्या करता है अपना एक electron complete transfer कर देता है कि इसको दोसरे atom को इस तरह से जो bond form होता है उसको हम क्या बोलते हैं आयनिक bond बोलते हैं clear हुए इतने बात तो लिखिये student क्या होता है अपने पास आयनिक bond वेन ए बोन इस फॉर्मड बाइए कम्प्लीट ट्रांस्फर ओफ एलेक्ट्रोन जब ऐसा कोई बोन जो कैसे फॉर्म होता है रखिये और प्रांस्फर ओफ एलेक्रोन से फॉर्मोगा ध्यूर्म फ्वन एटम तो अनधर अधर अटम तो अटेन नबल गैस कॉंफिग्रेशन इस नौन एज आइनिक बॉंड और इस आइनिक बॉंड को हम इलेक्ट्रो वेलेंट बॉंड भी बोल सकते हैं इलेक्ट्रो वेलेंट बॉंड यह करें इसमें क्या होता है इलेक्ट्रो वेलेक्ट्रो का कम्प्लीट ट्रांसफर होता है एक आइसे घॉपाने के लिए ऐसे बॉंड को हम क्या बोलेंगे आइनिक बॉंड बोलते है ठीक है और ionic bond को हम दूसरा नाम भी दे सकते हैं d cocaine ये लेक्तरो वैलेंट वोन्ट इसकोchauते हैं इलेक्तरो वैलेंट भी वोलते हैं clear ही वितनी बात अब एक प्रपर एक्जेम्पल देखे चलते हैं वहीं आप उस example से देखना कि आइनल पॉंट कैसे फोम होता है जैसे अपने पास NACL होता है common salt यह सबने सुना होगा NACL इदर sodium के पर कौन सा चार्ज होता है positive और chlorine के पर कौन सा चार्ज होता है negative तो देखिए इधर क्या होगा अपने पास sodium NACL sodium का atomic number कितना होता है 11 electronic distribution कैसे आएगा first में two electron second में eight electron और third में कितने electron है एक अब यह क्या करेगा noble gas configuration attain करने के लिए एक electron आसाने से release कर सकता है तो sodium क्या करेगा अपना एक electron release करके क्या बना देगा N A positive तो यहां से क्या हो जाएगा दिखो two eight यह configuration attain कर ली stability gain कर ली और इसने क्या कर दिया एक electron को close कर दिया अब second को न आएगा अपने पास chlorine chlorine का atomic number कितना होता है 70 electronic distribution कैसे होगा two eight seven इस तरह से होगा अब देखिए chlorine को अपनी outer shell में eight electron complete करने के लिए कितने electron चाहिए एक electron और चाहिए तो वह एक electron को क्या कर सकता है असानी से gain कर सकता है जैसे यह electron को देखेगा तो एक electron को gain करके क्या कर देगा सील नेगेटिव का formation अब यहां से क्या हो गया electron distribution two eight eight यह बन गया भी इदर outer shell में कितने electron आगे eight electron आगे इतने बात समझ में आगी देखो दोनों atom ने क्या कर लिए stability को attain कर लिया अब यहां से देखो यह एन ने पॉजिटिव अब क्या करेगा इस सील नेगेटिव के साथ कंबाइन करेगा भी एन ने पॉजिटिव कंबाइन विद सील नेगेटिव और इधर से कि formation हो जाएगा एन एसे सील का formation हो जाएगा इस टाइफ से बंद बनता है उसको क्या बोलते हैं आइनिक बोर्ड बोलते है ठीक है और देखिए जो लोड को Oops करने के तैडन सी होती है वह किसकी होती है मैटल की तो यहां जो इलेक्रों को लोगत करेंगे वह ऑल्लमेट को से होंगे मैटल और असानी से कौन कर सकता है नोन मैटल एक तरह से मैटल और मैटल के बीच का बॉन्ड होता है समझ रहो इस तरह की बॉन्ड को हम क्या बोलेंगे आइनिक बॉन्ड बोलते हैं ठीक है अब आगस्ट FIR लेकि चलो जैसे अड l large vapor अपने पास नेकस्ट एक्जेंपल यह है कैल्सिय'M फ्लॉइड आप देखो इसका सुर्मेशन कैニ आतो होँगो कि तना होता है 20 कैसे एलेक्ट्रों डिस्ट्रिबूशन लिखोगे आप फर्स शेल में 2 सेकंड में 8 फिर से 8 और फिर क्या जाएगा 2 इलेक्ट्रों इस तरह से आजाएंगे ठीक है अब यह कैल्शियम क्या कर सकता है अपनी आउटर शेल में 8 इलेक्ट्रों को कम्प्रीट करने के लिए यह से दो और जिंद को क्या करवा क्या करवाब में कर यहां कर देगा और जदर से 2 इलेक्ट्रों ब egent करें इस तो मिलेक्ट्रों के बाहर बात वहब है chemicals कि अबए फ्न, अपने पास फ्नोरों कितने हैं थो देखो एक wahand nhất सुन सेवज़ान करने की है इसको जहां से भी कलेगा उसको क्या यह डिए देखो कएफ्या में किट्ने एक म्लौस की है दो तो क्या करेगा इनन्हें से एक य् dorad ॉचाएगा और गयन करके क्या बना देगा ए सब्सक्राओं करके किसकthenarian करदेगा अब यह सारे क्या करेंगे आपस में बóंड का सब्सक्या करेंगे इन दोने डाइफ नेगरिंटिव के साथ कमभाइनब में apart । ठीक है तो इस type का जो bond है यह क्या क्लाता है आइनिक bond क्लाता है तो देखो कैसे form हो जाएगा calcium है अपने पास calcium क्याओंटर में कितनी electron थे ऑपने पास fluorine है fluorine के खिलाकम में कितनी electron थे 7 1 2 3 4 5 6 7 इसी तरह से आप यहां यहां कर सकता है अपना ये electron completely इस fluorine को transfer कर सकता है और ये वाड़ electron completely इसको transfer कर सकता है तो इस तरह से किसका formation कर सकते हैं ये ionic bond का formation कर सकते हैं I hope आपको इतनी बात समझ आई होगे अच्छे से आप इसी तरह से magnesium oxide का बना के देखना आप खुद प्रेक्टिस करके देखना कि magnesium oxide के बीच में ionic bond कैसे बनता है MgO magnesium oxide के बीच में कैसे bond form होगा आप खुद इसका ये structure draw करके देखना अब देखो उसके बाद एक term आती है electrovalency देखे students एक term आई कि electrovalency ये electrovalency क्या होती है तो देखो electrovalency क्या है कुछ भी नहीं यह क्या है number of electron है this is the number of electron which is transferred which is transferred from one atom to another atom यह number of electron है जो एक atom से दूसरे atom पर क्या किया जाते है transfer किया जाते है one atom to another atom उन number of electron को हम क्या कहेंगे electrovalency बोलते हैं जैसे NaCl का example लेके चले हम NaCl के case में यहाँ पर देखो Na positive Cl negative यह फोर्म हुआ था इज़र sodium ने कितने electron transfer किये थे chlorine को एक electron transfer किया था कितने electron transfer किये थे एक तो इस वज़े से इसकी electrovalency कितनी है एक है बात समझे हूँ electrovalency क्या होती है electrovalency वो number of electron होते हैं जो हम ionic bond बनाने के दोरान transfer करवाते हैं एक atom से दूसरे atom पर यह क्या है अपने पास electrovalency है electrovalency क्या होती है it is the number of electron which is transferred from one atom to another atom कि एक atom से दूसरे atom पर जितने number of electron transfer करवाई दाते हैं उन्हीं को हम क्या बोलते हैं electrovalency बोलते हैं जैसे magnesium oxide का आप example लेके चलोगे MgO का तो इधर magnesium क्या करता है magnesium के उपर आता है two positive charge और oxygen के पर कितना आता है two negative इधर से magnesium से oxygen की तरफ कितने electron transfer हुए है दो electron transfer हुए है तो इस system के लिए electrovalency कितनी होगी दो तो यहां से electrovalency कितनी आ जाएगी two आ जाएगी इतनी बात clear हुई अब next देखिए next topic जो आता है अपना इसके बाद that is factor governing the formation of ionic bond की ionic bond की formation को कौन-कौन से factor govern करते हैं वही ठीक है तो देखो factors affecting the formation of ionic bond कि जब ionic bond बनता है तो ionic bond के बनने के लिए कौन-कौन से factor responsible होते हैं हमें वह देखना भी तो देखना भी requires students first अपने पास जब ionic bond बनता है तो फॉस्ट्रोस अपने पास क्या होता है first process ये होता है कि कोई भी एक metal होगा अपने पास metal atom होगा ये क्या करता है electron को lose करता है क्या करता है ये electron को lose करेगा और electron को करके क्या करतेगा positive line का formation कर लेगा बात क्लिर हुई अभी डखो हमने ये last unit में पढ़ा था कि जब भी हमें क्या करवाना होता है किसी isolated ये isolated gaseous atom है जब भी हम क्या करवाते है isolated gaseous atom से एक elektron को remove करवाते हैं तो electron को remove करवाने के लिए हमें क्या करनी परती है energy ये ट्रांसफर करनी परती है तब ही क्या होगा एक होगा बात समझ पूसरे Почему क्या बोलते थे आईनजेशन एन्खेंवी बोलते थे आपको याद होगा सब को देखो हमने लास्ट टाइम ही किया है आइनाजिशन एंथल्पी क्या होती थी आइनाजिशन एंथल्पी क्या है इसको लोज करवाने के रिए जितनी एनर्जी देनी पड़ती है उसको क्या बोलते हैं आइनाजिशन एंथल्पी बोलते हैं तो इसी तरह से यहां होगा भी जब इसको रवाने के लिए क्या चाहिए एनर्जी चाहिए हमें इसको एनर्जी देनी पड़ेगी बात समझे यहां इसको एनर्जी देंगी अगर दिखो अपने पास कोई मैटल ऐसा है ज अज़े एनर्जी हैं तो फिसले आपने पास क्या हुआ कि जाएनिक बाता है ऊससांता है उसका घुआ मेटल को रिमूब करने के लिए जो energy देनी पड़ती है वो कैसी होनी चाहिए low, कैसी energy होनी चाहिए low है energy होनी चाहिए तो यह अपना क्या है first factor है बात समझे रहो कि जब भी metal क्या करेगा electron को loss करेगा तो वो metal ऐसा होना चाहिए जो low ionization enthalpy पर ही क्या करते electron को loss करवा दे बात समझे रहो तो इधर से first factor अपने पा स्कूलास क्या होगा कोई भी नोन मेटल है मालोग अविआ बी क्या करेगा नोन मेटल क्या करेगा electron को gain करेगा और electron को gain करके किसका formation करेगा यह यह डी नेगिटिव चाना एकना का फोर्मेशन करेगा अब देखो ऐसा कोई system ऐसा कोई isolated gaseous atom जब इलेक्ट्रों को क्या करेगा गेन करता है तो वह अपने अंदर से क्या करेगा एनर्जी को बाहर रिलीज करता है क्या करता है वह एनर्जी को बाहर रिलीज करता है और वह अमांट ऑफ एनर्जी जब क्या करते हैं किसी भी एटम के अंदर हम एलेक्ट्रों को एड करवाते हैं तो वह क्या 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 लेक्रन गेजन फलब्र किलाती है यह भी हमने लास्ट टाइम पढ़ा है कि एक्टरोन फेल्फी क्या होती है कर वो इनटेल्ची होती है जो और यो tort होती है जब हम किशी आईसि से अंदर इसे सर्फट्र गें कि अदर एक एक्षा सी सेरेटर अधस करते हैं जाँ एसा ही यहां होगा जब हम नॉण मेटल के अंदर या बी एलिमेंट के अंदर एलेक्टोन को एड़ करवाएंगे तो यह क्या बणाएगा बी नेगीटीव और बी नेगेटीव बनाने के बाद यह अपने अंदर से क्या करेगा एनर्जी को लोस करेगा तो इदर से जो करेगा वाज समझ रहे हो तो इधार से जो इलेक्रों गेन एंथंफि होनी चाहिए कैसी होनी चाहिए हाई अगये अब धर गर क्या होता है अपने पास त्धर में हम क्या कर वाती है जो अपने पास एप सब्सक्राइब करेगा यह से देखे इसाली अससी ठिक क्या करता है एनायन को अपने तरफ अट्रेक्ट करता है तो उस टाइम भी क्या होती है एक एनर्जी रिलीज होती है और उस एनर्जी को हम क्या बोलते हैं लैटिस एनर्जी बोलते हैं क्या बोलेंगे इसको लैटिस एनर्जी बोलते हैं यह आपने फर्स रिली जोनस टाइम जो आएनडी बाहर रिली गूती है स्God क्या वोलते हैं क्या बोलेंगे इसको निचेंब इक फिर रेक क्या एंछ हो गए उती से एश वह ए अंर इननर जी released when one mole of cation attractive one mole of anion two form ionic compound समझे लेटिस एनरजी क्या है लेटिस एनरजी वो amount of energy है जो बाहर release होती है जब one mole of cation one mole of anion को अपने तरफ attract रता है one mole of anion compound के formation के लिए उस समय जो energy बाहर release होगी वो क्या कहलाएगी अपनी lattice energy कहलाती है और lattice energy देखो ये भी बाहर release होगी है होगी तो इसका इसकी जो value होने चाही वो भी कैसे होने चाही ह Baba ठीक है अगर lattice Ethylpsy Lattice Enthalpy जो बाहर release होगी है इसकी amount भी कैसे होने चाही है ए अगर ये high amount भी कैसे होने चाहरी होगी तो अपने पास compound बनेगा ये कैसा compound बनेगा how사 stable बनेगा, बात समझे रो, तो देखो हमने क्या देखे, तीन फेक्टर देखे, जो आइनिक बॉंड को क्या करते हैं, गवर्न करते हैं, फर्स्ट अपने पास क्या है, आइनाजेशन एन्थेल्पी, कि आइनाजेशन एन्थेल्पी कैसी होने चाहिए, लो होने चाहिए, इलेक इनर्जी किसके उपर डिपेंड करती है बेलेटिस एनर्जी हाई होगी या लो होगी ये किस बात पर डिपेंड करती है ये डिपेंड करती है कि कैटाइन और एनाइन के बीच में फोर्स ओफ अट्रेक्शन कैसा है बात समझ रहो कि कैटाइन एनाइन को कितने फोर्स ओफ रापत बहुत है मसब प्रोड शीए मैगनीॉड होगा अगर इसके नार्ज होगा तो ཀस क्या होगा ज्यादा तो इदर से हम देखो क्या बता सकते हैं कि जो पर बहुत करता है रेडियस के डिबेंड करता है किसकी रीडियस एकस पर होगी जादा होगा अगर जादा होगी तो यह एक दूसरे के क्या होते हैं इन्वर्स भी प्रपोर्शनल होते हैं यहां स्क्यर आएगा ठीक है तो देखो जो अपने पास दो अपोजिटली चार्ज आइन है एक पोजिटिव है और एक नेगटिव है इनके बीच का जो फोर्स उफ किम पर इंड करता है पॉस्ट तो और उनके चार्ज के मेंगिट्वीट पर इंड करता है अगर आयन का साईज भड़ा होगा तो उनके बीच-फस ओफर्रेक्शन कम वोका अगर आयन का साइज़ छोटा होगा तो इनके बेच्ष-फेर्ष उभी योगा बात समझ्यों तो अगर force of attraction जादा होगा ions के बीच में तो अपने पास lattice enthalpy जो होगी वो क्या होगी जादा lattice enthalpy जो बाहर release होगी lattice enthalpy क्या होगी high और अगर lattice enthalpy high होगी तो अपने पास ionic bond जो बनेगा ionic bond उसकी strength उतनी ही क्या होगी जादा ऐनिक पॉज़ है ऊसे क्लेरी कि आप देखोक्राइब्स देखते हैं क्या है अपने पास कि ये बताएब कि एंटल एंड याऔर मंसु एक हे एने वाय मोडिय एंड मघंशनेएंट विच फिर वन कि इन में से किसका melting point higher होगा यह आप explain किजिए तो देखे students आप कैसे बताओगे बिलकुल simple question है कुछ भी नहीं करना बस आप यह देखो कि इन दोनों में से किसके ionic bond की strength जादा है इन दोनों में से किसका ionic bond strong है उसे का melting point क्या होगा अब देखो हम कैसे बता सकते हैं कि किसका ionic bond strong होगा तो जहां पर force of attraction ज्यादा होगा आइन के बीच में उसी के लिए ionic bond क्या होगी strong होगी तो देखो NaCl में क्या है अपने पास NaCl में sodium पे क्या होता है positive charge chlorine पे क्या होता है negative charge magnesium oxide में क्या होता है अपने पास magnesium पे क्या होता है two positive charge और oxygen पे क्या होता है two negative charge बात समझे अभी देखो उपर मैंने एक formula लिख रखा है कि ions के बीच को जो force of attraction वो किसके ओपर depend करता है जो ऊंपर charge है उन charge की प्रोडोंट की उपर तो देखो कितना चार्ड है प्लस वन चार्ड है तो force of attraction ऑप लिए खालगा प्लस ऊद्वाइंग क्या होता है चार्ड का magnitude कौन से आइन में जादा है कौन से कंपांट में जादा है magnesium oxide गेंदा जादा है तो इधर इन ions के विच में force of attraction क्या होगा जादा और force of attraction जहाँ जादा होगा उनका जो ionic bond बनेगा वो ionic bond कैसा बनेगा strong ionic bond कैसा होगा strong और ionic bond strong होने की वजह से इनका melting point क्या होगा high melting point क्या होगा high तो देखो NaCl और magnesium oxide में इन दोनों में से किसका melting point हाई होता है magnesium oxide का melting point हाई होता है ऐसा क्यों होता है क्योंकि इसके charge का magnitude क्या है high और size भी क्या है इनका small इसी वजह से इन ions के बेच में force of attraction जादा होगा force of attraction जादा होगा तो ionic bond strong होगा और ionic bond अगर strong होगा तो इनको break करवाखाना difficult होगा इसे वजह से इनका melting point क्या होता है high होता है clear हुई इतनी बात तो I hope students आपको यह समझ में आया होगा किस फॉर्म में होते है combine form में वह molecule की form में exist करेंगी combine क्यों होते है वह combine किस के थूरू होते है bond के थूरू bond क्या formation क्यों करते है अपना octate complete करने के लिए यह बात किस ने बताए कि अपने को octate rule ने बताए थी उक्टेट रूल ये बोलता है कि हर एक अक्टम के टेडंसी होती है अपने आउटर शेल में एट एलेक्टम को कम्प्लीट करने की उसके बाद फिर हमने लुईस सिंबल से देखे लुईस सिंबल का सिग्निफिकेंस देखा फिर हमने देखे टाइप और बॉंडिंग कि अपने काइनिक बॉंड को कौन क्या फैक्टर अफ्ट करते हैं तो फर्स्ट अपने पास क्या होने चाहिए नजीटेशन अंधल्पी लोicar होने में होने चाहिए और फ़र्ड़ क्या Louisiana है इयोग कैसे में अच्छे से पढ़ना इसमें कोई भी डाउट आये तो आप मुझ करते अपने क्लास को